हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का यूट्यूब चैनल डिजिटल तैयारी पर। मेरा नाम है चेतन पारिक। rsagrwal की हिंदी वाली बुक को हम सॉल्व कर रहे हैं। इसमें हम हमारा चैप्टर जो है वो है प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन। ठीक है, प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन का पार्ट ए हम कर चुके हैं, पूरा का पूरा पार्ट ए कर लिया है, जिसमें क्या ऑब्जेक्टिव सवाल होते थे ऑप्शन वाले। अब हम शुरू कर रहे हैं पार्ट बी को, जिसमें क्या होंगे, सब्जेक्टिव सवाल होंगे, ऑप्शन हमारे पास नहीं होंगे। ठीक है, तो पार्ट बी हम करने वाले हैं और इस पूरी सीरीज में आठवां पार्ट है ये। अब तक सात पार्ट आ चुके हैं, जैसे मैंने आपको बताया, जिसमें हमने पार्ट ए किया है। तो शुरू करते हैं पार्ट बी को। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो पार्ट बी, और पार्ट बी में पहला सवाल क्या है तो ये रहा। तो फटाफट से इसको ट्राई करें। अगर आपने टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ा है, जब मैंने टाइम एंड डिस्टेंस कराया था वो देखा है आपने पूरा पूरा। इसके अलावा इंग्लिश वाले वर्जन मैंने रेलगाड़ी और टाइम एंड डिस्टेंस इस ये वाला चैप्टर मैंने करा रखे हैं वहाँ पे, तो वो चीज़ें अगर आपने पहले ही देख रखी है तो ये सवाल वहाँ पे आया था, बिल्कुल सेम सवाल। तो आई होप ये सवाल आपने वहाँ पे देखा है तो अब तक कर भी लिया होगा, और अगर नहीं देखा है तो जरूर देखना। जब आप पूरा ये हिंदी वाला देख लो उसके बाद उसको भी जरूर देखना, क्योंकि वहाँ पे number of questions and variety ज़्यादा है। फिलहाल शुरू करते हैं इस सवाल को। क्या कह रहा है, ये एक्सीडेंट वाला सवाल है। ये कह रहा है कि एक रेलगाड़ी 30 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इसके परिणाम स्वरूप गाड़ी की चाल अपनी चाल की चार बटा पाँच हो गई तथा यह अपने गंतव्य स्थान पर 45 मिनट देरी से पहुंची। यदि दुर्घटना इस दुर्घटना स्थल से 18 किलोमीटर आगे हुई होती तो यह रेलगाड़ी अपने गंतव्य पर 36 मिनट देरी से पहुंचती। तो रेलगाड़ी की सामान्य चाल कितनी है यह आपको ज्ञात करना है। देखो, मान लो रेल को यहां से यहां तक जाना है, ठीक है, यहां से यहां तक जाना है, लेकिन हुआ क्या कि 30 किलोमीटर की दूरी वो जब चली, 30 किलोमीटर चल के आई, मान लो 30 किलोमीटर की दूरी चलने के बाद वो यहां तक आई और यहां तक आते ही उसका एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया। और जैसे ही एक्सीडेंट हुआ उसके बाद से उसकी जो स्पीड है वो थोड़ी कम हो गई। एक्सीडेंट के बाद उसकी स्पीड थोड़ी सी कम हो गई, पहले की चार बटा पाँच रह गई। पहले की कितनी रह गई, चार बटा पाँच। नीचे क्या लिखा है, पाँच। तो मान लो कि पहले जो उसकी स्पीड थी, मान लो कि पाँच यूनिट्स थी, मान लिया पहले उसकी स्पीड कितनी, पाँच यूनिट्स थी, तो पाँच का चार बटा पाँच कितना होगा, चार होगा। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया चार। मतलब अब एक्सीडेंट होने के बाद की उसकी जो स्पीड है वो कितनी है, चार है। ठीक है, तथा यह अपने गंतव्य स्थान पर 45 मिनट देरी से पहुंचती है। और जब वो इस तरीके से गई तो उसको जहां पर जाना है वहां पर वो 45 मिनट लेट पहुंची एक्सीडेंट की वजह से। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, यदि दुर्घटना 18 किलोमीटर आगे हुई होती तो वो सिर्फ 36 मिनट लेट पहुंचता। मतलब यहां पर उसका एक्सीडेंट ना होकर मान लो यहां पर हो जाता थोड़ा आगे, मतलब पहले से 18 किलोमीटर आगे।
यहाँ से 18 किलोमीटर आगे ये वाला, अगर यहाँ पे एक्सीडेंट हो जाता तो फिर उसको सिर्फ़ 36 मिनट का लेट होता 45 मिनट का लेट नहीं होता, सिर्फ़ 36 मिनट का ही लेट होता, ठीक है? तो अगर यहाँ पर एक्सीडेंट होता तो उसकी स्पीड यहाँ पर कम होती, यहाँ पर पाँच और इस वाले अंतराल में भी स्पीड पाँच ही रहती, स्पीड यहाँ पर चार हो जाती, क्योंकि एक्सीडेंट तो यहाँ पर हुआ है, सेकंड केस की बात कर रहा हूँ। लेकिन अगर पहले केस की बात करें तो ये पाँच से चली, फिर चार और फिर आगे भी चार से ही चली पूरे जगह में। ये देखो, ये पहले डायग्राम समझ में आया होगा I hope आपको। अब डायग्राम समझ में आ गया तब सवाल बहुत ही सिंपल है। एक चीज नोट करना, मैंने आपके सामने दो अलग अलग डायग्राम बनाए हैं। एक तो ऊपर वाले एक्सीडेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक नीचे वाले एक्सीडेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। दो अलग अलग लाइनें बनाई है मैंने आपके सामने। आप एक चीज नोट करोगे कि चाहे आप ऊपर वाले के अकॉर्डिंग चलो, चाहे आप नीचे वाले के अकॉर्डिंग चलो, इस 30 किलोमीटर के दौरान रेलगाड़ी की चाल सेम है। देख लो, यहाँ पे भी पांच, यहाँ पे भी पांच, चाल सेम है, मतलब इक्वल टाइम लगा होगा। आप ये वाला स्लॉट देखो, ये वाला स्लॉट, इसमें भी ऊपर वाले केस में चार गति है, नीचे वाले केस में भी चार गति है, इसका मतलब यहाँ पर भी टाइम इक्वल लगा होगा। मतलब इस स्लॉट में टाइम इक्वल है पहले और दूसरे केस दोनों में, इस स्लॉट में भी टाइम इक्वल है पहले और दूसरे दोनों स्लॉट में। यानी जो भी ये टाइम डिफरेंस आ रहा है 45 और 36 का, ये जो लेट हो रहा है, इन दोनों के बीच में आप देख सकते हो 9 मिनट का डिफरेंस आ रहा है। ये 9 मिनट का डिफरेंस क्यों आ रहा है? सिर्फ इस स्लॉट की वजह से आ रहा है, क्योंकि इसी स्लॉट में सारा कुछ हुआ है। पहले वाले केस में यहाँ पर एक्सीडेंट हो गया, इस वाले केस में यहाँ पर एक्सीडेंट हो गया, तो इस स्लॉट के दौरान ही 9 मिनट का डिफरेंस आ रहा है। अगर ये स्लॉट नहीं होता, मान लो ये लाइन यहाँ पे ही होती तो फिर पैंतालीस पैंतालीस ही होता इक्वल, फिर है नहीं है। तो यहाँ पर देखो कि 18 किलोमीटर चले, जब वो चार की स्पीड से चलती है और एक बार वो पांच की स्पीड से चलती है, तो चार की स्पीड से चलेगी तो लेट ही होगा, होगा लेट। इसी वजह से आप देखो यहाँ पर 36 मिनट का लेट है, यहाँ पर 45 मिनट का लेट है, 9 मिनट ज्यादा है ऊपर। क्यों ज्यादा है? क्योंकि इस स्लॉट में ऊपर थोड़ी धीमी है चाल, बाकी तो सब इक्वल है। आई बात समझ में? यानी इस स्लॉट की वजह से 9 मिनट का डिले आ रहा है। तो आप क्या करो, पहले और दूसरे स्लॉट का टाइम निकाल लो, मतलब ऊपर और नीचे दोनों का टाइम निकाल लो और डिफरेंस को 9 के बराबर रख लो। आई बात समझ में? तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, 18 के अंदर दूरी के अंदर चाल का डिवाइड लगाता हूँ। चाल कितनी है? चार है। अब ध्यान रखना ये चाल सिर्फ रेशियो वाइज है, वैल्यू निकालनी है तो मैं इसके साथ एक वेरिएबल अटैच कर देता हूँ, एक्स लिख देता हूँ, फोर एक्स, ठीक है, ताकि एक्चुअल वैल्यू मिल जाए। तो ये डिस्टेंस अपॉन टाइम चाल मिल गई, sorry distance upon speed time मिल गया। माइनस में क्या कर लेता हूँ, डिस्टेंस अपॉन स्पीड नीचे वाले इस बार पांच एक्स। ये जो डिफरेंस है वो नौ मिनट के बराबर है। किसके बराबर है? नौ मिनट के बराबर है। और इस नौ में मैं साठ में भाग लगा देता हूँ, साठ का, ताकि ये आवर में चेंज हो जाए, सारी कैलकुलेशन our में है उसके हिसाब से। आई बात समझ में? इसको सॉल्व करेंगे हमें एक्स मिल जाएगा। अगर एक्स मिल गया तो हम नॉर्मल स्पीड भी निकाल सकते हैं और एक्सीडेंट के बाद वाली स्पीड भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या करते हैं, या तो आप पूरे पहले तो काट लेते हैं, यहाँ पर जैसे कट गया देखो दो बार में।
ठीक है? इसके अलावा यहाँ पर आप देखते हैं ट्वेंटी एक्स एलसीएम मिल रहा है, फाइव ऊपर चला गया तो टेन हो गया। यहाँ पर देखो टू फोर मिल रहा है, फोर ऊपर चला गया तो माइनस का एट मिल गया और ये वन अपॉन सिक्सटी हो गया। टू अपॉन ट्वेंटी यानी कितना हो गया? One upon ten x is equal to one upon sixty. तो आप देख सकते हो कि एक्स का जो मान है वो आपको मिल रहा है छः। एक्स का मान कितना मिल रहा है? छः। अगर एक्स का मान छः है तो फिर आप फाइव एक्स की वैल्यू निकाल सकते हो, कितना आएगा? तीस। और फोर एक्स की वैल्यू निकाल सकते हो, कितना आएगा? चॉइस। आपको नॉर्मल स्पीड पूछी है विदाउट एक्सीडेंट, तो कितना होगा? थर्टी। यानी थर्टी किलोमीटर प्रति घंटा हमारा क्या है? करेक्ट आंसर है। आई बात समझ में? तो सबसे बेस्ट मेथड है, सबसे छोटा मेथड है, मैंने आपको समझाया, इसी वजह से धीरे धीरे समझा रहा हूँ और टाइम ले रहा हूँ। लेकिन अब समझ में आ गया है तो एग्जाम में आप सिर्फ डायग्राम बना के आप यहीं पे सारा कुछ सॉल्व कर सकते हो। देखो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो अगला सवाल क्या है, क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है। अगर आप चाहते हो एक्सीडेंट पर बेस्ड कुछ और सवाल करने के लिए तो मैंने जैसे आपको शुरू में ही बताया था, आप इंग्लिश वाली आर एस अग्रवाल को भी देखो। इसके अलावा हिंदी वाली आर एस अग्रवाल में ही मैंने टाइम एंड डिस्टेंस चैप्टर कराया, वहां पर भी ये सेम सवाल आया है, मतलब इसी टाइप का सेम सवाल आया है। ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको, करना है वो सवाल को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है। यह अपने सामने से दुगनी चाल से आ रही रेलगाड़ी को 10 सेकंड में पार कर लेती है, तो दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है यह आपको ज्ञात करना है। देखो 60 किलोमीटर प्रति घंटा पहले की चाल है तो फिर दूसरे की चाल कितनी होगी? 120 किलोमीटर प्रति घंटा डबल है, दुगनी चाल से आ रही है, सामने सवाल में लिखा है। अब एक दूसरे को पार कर रही है, मतलब दोनों की कुल लंबाई लिखूंगा तो एक की लंबाई तो 100 दे रखी है, दूसरे की लंबाई कितनी है नहीं पता, ये तो आपको फाइंड करना है। डिस्टेंस के अंदर टाइम का डिवाइड लगा लो, कितना है टाइम 10 है तो 10 का डिवाइड लगा लो। ये क्या मिल गया, स्पीड मिल गई, जो कि किसके बराबर होगी, रिलेटिव स्पीड के बराबर होगी। 60 और 120 को जोड़ लो तो कितना आएगा, ये 180 आएगा। तो यहाँ पे लिख लिया मैंने 180 किलोमीटर प्रति घंटा। रिलेटिव स्पीड लिखनी है, अपोजिट डायरेक्शन में आ रही है इसलिए मैंने जोड़ के लिख दिया। और इस किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में भी चेंज करना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे हमने सारा डेटा मीटर और सेकंड में यूज लिया है। अब इनको सॉल्व करना है, 10 बार में गुणा करने पर कितना मिल गया 50, ये 100 उस तरफ चला जाएगा तो 500, 500 में से 100 चला जाएगा तो एक्स का मान कितना आएगा 400, यानी 400 मीटर। दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी, 400 मीटर होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल देखो, फटाफट से ट्राई करो एक बार पॉज करके, उसके बाद यहाँ पे समझते हैं इसको। सवाल जो है ये वाला, ये भी देखो एक्सीडेंट वाला सवाल है, तो अगर आपने वो सवाल समझा है ध्यान से तो ये सवाल आपके लिए कुछ भी नहीं है। अगर नहीं समझा है तो वापस से इसको देखो, समझना ध्यान से। क्या कह रहा है कि एक रेलगाड़ी या मालगाड़ी शहर एक्स से वाई की ओर जाते हुए एक घंटे बाद दुर्घटनाग्रस्त हो गई तथा इसे आधा घंटा रोक लिया गया। ठीक है? मतलब एक मालगाड़ी है, माल, देखो डायग्राम समझना पहले ध्यान से। एक मालगाड़ी है, उसको एक्स से वाई पर जाना है। जैसे ही मालगाड़ी एक घंटा चलती है, ये एक घंटा चल के मान लो यहाँ तक आई और यहाँ तक आती ही उसका एक्सीडेंट हो गया। यहाँ तक आते ही उसका क्या हो गया, एक्सीडेंट हो गया। और एक्सीडेंट होने के बाद उसको आधा घंटा रोक लिया गया। और इसके बाद उसकी चाल, सामान्य चाल की चार बटा पांच हो गई। और इस चाल से चलकर वो वाई पर दो घंटे लेट पहुँची। दो घंटे लेट पहुँची। देखो दो घंटे लेट पहुँची, इसमें से आधा घंटा तो केवल उसने वेट करने में ही लगा दिया था। इस सवाल में देखो क्या हो रहा है कि एक्सीडेंट करने के बाद गाड़ी आधे घंटे तक रुकी है। पिछले सवाल में ऐसा कुछ नहीं था, रुकी और मतलब एक्सीडेंट हुआ और चल गई, मतलब चलते चलते ही उसका एक्सीडेंट हुआ है, मान लो ऐसा ऐसा था पिछले सवाल में तो, जो हमने पहला सवाल किया था। इस सवाल में क्या हो रहा है कि एक्सीडेंट होने के बाद गाड़ी रुकी है, मतलब जो दो घंटे का टोटल लेट हो रहा है ना वहां पे पहुँचते समय, उसमें से आधा घंटा तो केवल इसने यहीं पे लगा दिया था रुकने में। तो मान लो कि एक्सीडेंट होने के बाद गाड़ी रुकी नहीं थी, मतलब उसका चलते चलते ही एक्सीडेंट हो गया और इसकी उसकी जो स्पीड है वो मान लो थोड़ी कम हो गई, तो जो लेट है वो फिर डेढ़ घंटे का ही होगा, दो घंटे का कहाँ होगा फिर? दो घंटे में से आधा घंटे का रुकने में वेस्ट कर दिया, मान लो मैंने रोका ही नहीं, मैंने तो गाड़ी को गाड़ी को चालू ही रखा, तो फिर डेढ़ घंटे का लेट होगा। डेढ़ घंटे को मैंने तीन बटा दो लिख लिया और चाल कितनी हो गई, चार बटा पांच हो गई। चार बटा पांच का मतलब है कि अगर पहले पांच थी तो अब चाल कितनी हो गई, चार हो गई। अब चाल कितनी हो गई, चार हो गई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यदि दुर्घटना से पहले गाड़ी 80 किलोमीटर और चल लेती तो केवल एक घंटे का लेट होता। ये कह रहा है कि अगर एक्सीडेंट यहाँ पे ना होकर थोड़ा सा आगे हो जाता, कितना आगे हो जाता, 80 किलोमीटर आगे हो जाता, यहाँ पे ये सवाल कह रहा है। तो जो लेट है वो केवल एक घंटे का ही होता। फिर से वही बात है कि एक्सीडेंट होने के बाद रुकी तो थी आधा घंटा, ठीक है, तो एक घंटे के टोटल लेट में से आधा घंटा तो रुक गई थी, मान लो मैंने रोका ही नहीं गाड़ी को, तो फिर लेट कितना होगा, आधे घंटे का लेट होगा। ठीक है, तो ये जो रोकने वाली बात कह रखी है ना इस सवाल में कि आधा घंटा रोक लिया गया है, इसको सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। तो ऐसे सवालों में आप इस चीज को हटा लो। ठीक है, अब ये है आपके सामने सवाल, देखो बिल्कुल सेम टाइप का सवाल बन गया ये। अब यहाँ पे अगर देखो पहले वाले केस में तो यहाँ पर एक्सीडेंट हुआ था तो ये पांच है, फिर चार और फिर आगे भी स्पीड उसकी चार ही रही थी। लेकिन दूसरे वाले केस में क्या हुआ कि स्पीड यहाँ पर पांच यूनिट थी, यहाँ पर भी स्पीड पांच यूनिट थी, एक्सीडेंट तो यहाँ पर हुआ है, तो स्पीड अब कम होगी, कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। आई बात समझ में? अब देखो यहाँ पर ये पांच है, ये पांच है, यहाँ पर इक्वल है स्पीड, ये चार है, ये चार है, यहाँ पर भी इक्वल है। मतलब इन दोनों में ये जो गैप आ रहा है ना, जैसे ये आधा घंटा लिखा है, ये डेढ़ घंटा लिखा है, दोनों के बीच में एक घंटे का गैप आ रहा है, मतलब ऊपर वाले केस में एक घंटा ज्यादा लग रहा है। तो वो इस वजह से लग रहा है क्योंकि ये वाला जो स्लॉट है इसमें ऊपर गति केवल चार यूनिट है, नीचे गति पांच यूनिट है, ऊपर गति कम है, इस वजह से ऊपर वाले केस में एक घंटा ज्यादा लग रहा है। आई बात समझ में? तो क्या कर लो, फिर से वही इस स्लॉट को पकड़ो आप, तो इस स्लॉट को सॉल्व करो। यहाँ पे डिस्टेंस।
upon speed four x minus distance upon speed five x. तो इस स्लॉट के दौरान जब आप इस स्पीड से चलते हो, फिर आप इस स्पीड से चलते हो, तो दोनों ही केस में जो टाइम डिफरेंस है वो कितना आ रहा है? एक घंटे का। तो इसको रख लो आप एक घंटे के बराबर। आ रहा है नहीं आ रहा है समझ में? ठीक है, यहाँ पर देखना भाई, ये वाला डिस्टेंस तो इक्वल है और स्पीड भी इक्वल है, ये वाला डिस्टेंस इक्वल है और स्पीड भी इक्वल है। इसका मतलब ये आधा घंटा और ये डेढ़ घंटा आ रहा है, दोनों अलग अलग आ रहे हैं, वो कहीं ना कहीं सिर्फ इसी की वजह से आ रहा है, है ना। और ऊपर वाले में ज्यादा समय लग रहा है तो वो सिर्फ इसी दूरी की वजह से लग रहा है क्योंकि ऊपर स्पीड कम थी। तो बस आपको इसी स्लॉट को पकड़ना। अब इसको सॉल्व कर लो, एक्स निकाल लो। अगर एक्स निकालोगे तो आपको स्पीड मिल जाएगी, और बस स्पीड मिल गई तो आधा काम तो हमारा हो गया। उसके बाद हमें डिस्टेंस फाइंड करनी है, तो डिस्टेंस भी फाइंड कर लेंगे। सबसे पहले हम फाइंड करते हैं स्पीड को, ठीक है, स्पीड को फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर एलसीएम कितना आ रहा है, ट्वेंटी एक्स। पाँच ऊपर गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, चार सौ। चार ऊपर गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ बीस, और ये कितना हो गया, एक घंटा। बीस एक्स उस तरफ चला गया तो twenty x is equal to eighty. तो एक्स का मान कितना आएगा, चार आएगा। एक्स का मान कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। अगर एक्स का मान चार है यानी ये कितना होगा फिर ट्वेंटी होगा। ये पांच यूनिट्स था, केवल रेशियो वाइज बात कर रहा था। एक्चुअल वैल्यू फिर अपन क्या कर लेंगे, एक्स की वैल्यू चार है ना, तो चार से गुणा कर लेंगे, ट्वेंटी आ गई। तो ये बोल रहा है दुर्घटना से पहले मालगाड़ी की चाल, तो दुर्घटना से पहले मालगाड़ी की चाल कितनी थी, तो इतनी थी, ट्वेंटी किलोमीटर प्रति घंटा। आई बात समझ में? चलो पहला काम तो हो गया। अब ये बोल रहा है कि x और y के बीच में दूरी ज्ञात करो, मतलब x और y के बीच में टोटल मिलाकर दूरी है कितनी, ये आपको फाइंड करना है। तो यहां पर देखो सबसे पहले तो कि ये वाली जो दूरी है ये 80 हो गई, ठीक है, ये तो पता है। ये दूरी हम निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एक घंटे तक गाड़ी चली है, सवाल में लिखा हुआ है ना पहले एक घंटे तक गाड़ी चली है, 20 की स्पीड से चली है, ये हमने अभी फाइंड कर लिया स्पीड भी। तो एक घंटे में 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कितनी दूरी कवर हो सकती है, 20 किलोमीटर कवर हो सकता है। तो यहाँ पर ये जो दूरी हो गई ये कितनी होगी, 20 किलोमीटर हो गई। कितनी होगी, 20 किलोमीटर हो गई। आई बात समझ में? यानी ये 20 किलोमीटर होगी, ये 80 किलोमीटर होगी। अब हम हमारे पास जो है ना केवल ये वाली दूरी बाकी है निकालना। अब ये दूरी निकालने के लिए खूब सारे तरीके हैं। या तो आप बेसिक कन्वेंशनल तरीका लगाओ कि एक अलग से इक्वेशन बनाओ ऊपर वाले की, एक अलग से इक्वेशन बनाओ नीचे वाले की डिले के हिसाब से, फिर एक्चुअल टाइमिंग का पता करो और फिर डिस्टेंस निकालो, और नहीं तो डायरेक्ट करना है अपन को तो, ठीक है। तो डायरेक्ट कैसे करना है, तो यहाँ पे समझना ध्यान से।
कि यहाँ पर ये जो डिले हो रहा है 80 किलोमीटर की वजह से हो रहा है। सिर्फ़ इस 80 किलोमीटर की वजह से ऊपर एक घंटा ज़्यादा लग रहा है, ठीक है? इस 80 किलोमीटर की वजह से ऊपर एक घंटा ज़्यादा लग रहा है। लेकिन मुझे तो सिर्फ़ आधा घंटा ज़्यादा लगाना है मतलब मुझे सिर्फ़ आधे घंटे का डिले करवाना है। भाई, आधे घंटे का डिले सिर्फ़ ये वाले डिस्टेंस फाइंड करनी है। तो आपने क्या किया, इसका आधा किया तो इसको आप आधा कर लो, कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। यानी ये डिस्टेंस कितनी आ गई, चालीस आ गई। तो इन सबको जब जोड़ा तो कितना हो गया, वन फोर्टी हो गया, वन फोर्टी। यानी स्पीड कितनी है, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, और डिस्टेंस कितनी है टोटल मिलाकर तो वन फोर्टी किलोमीटर। भाई बात समझ में, ये डिस्टेंस तो अच्छी तरीके से समझ में आ गई। ये कैसे निकाले तो वापस से समझना कि 80 किलोमीटर की वजह से एक घंटा ऊपर ज़्यादा लग रहा था। 80 किलोमीटर की वजह से ऊपर एक घंटा ज़्यादा लग रहा था, मतलब एक घंटे का लेट हो रहा था, ठीक है, एक घंटे का लेट इसी वजह से हो रहा था। और यहाँ पे भी देखो चार है, यहाँ पे भी चार है, तो इसका हम पता कर सकते हैं। इस केस में आधे घंटे का लेट करवाना है तो इसका आधा कर लिया आपने, तो इसको भी आधा कर लो। आई बात समझ में? तो इस तरीके से कर सकते हो। और आप इस आधे घंटे की बजाय इसको भी यूज ले सकते हो। देखो अगर आप इसको यूज लेते ना, जैसे मान लो एक को आप तीन बटा दो बनाते, तो आपने एक को तीन बटा दो से गुणा किया है तो अस्सी को भी आप तीन बटा दो से गुणा कर लो, तो आपको कितना मिलेगा? देखो ये चालीस इंटू तीन एक सौ बीस, तो तीन बटा दो लेने पर आप, आपको एक सौ बीस किलोमीटर मिला। फिर ये पूरी दूरी होगी, ये वाली पूरी, तो एक सौ बीस ये वाली और बीस ये वाली, तो भी कितना होगा, एक सौ चालीस ही होगा, ठीक है। तो दोनों ही आप यूज ले सकते हो। तो I hope ये वाली तो जो टाइप है आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुकी है, एक्सीडेंट वाली टाइप है। और सवाल आपको करना है तो मैं आपको फिर से बता दूँ, आप इंग्लिश वाली आर rsagrwal को, इसके अलावा आप जो है टाइम एंड डिस्टेंस वाला चैप्टर वो भी पूरा पूरा जरूर देखें, ठीक है। अब हम शुरू करते हैं इस पार्ट को। इस पार्ट में हमारा पहला सवाल क्या है, तो ये रहा देखो, इस पार्ट में नहीं सॉरी चौथा सवाल, मतलब पार्ट तो चल ही रहा है, चौथे सवाल पर आ गए। तो क्या कह रहा है, सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी अपने सामने से पांच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आ रहे व्यक्ति को सात सही एक बटा पांच सेकंड में पार कर जाती है, तो रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करो, स्पीड फाइंड करनी है। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। जब रेलगाड़ी किसी आदमी को पार करती है, मतलब खुद की लंबाई को ही पार करती है, तो डिस्टेंस कितनी हो गई, सौ, ठीक है। कितने समय में पार करती है, सात से ही एक बटा पांच में। सात से ही एक बटा पांच को आप क्या लिख सकते हो, छत्तीस बटा पांच, बटा वाला पांच मैंने भेज दिया ऊपर, ठीक है। ये आ गई मेरे पास स्पीड, और ये स्पीड किसके इक्वल होगी, दोनों ही अपोजिट डायरेक्शन में है, मतलब आदमी भी चल रहा है और ये जो रेलगाड़ी है वो भी चल रही है, और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो दोनों की स्पीड जोड़ देंगे, रेलगाड़ी की स्पीड प्लस आदमी की स्पीड, जो कि कितनी है, पांच है। इसको पांच बटा अठारह से गुणा करा देते हैं ताकि ये मीटर पर सेकंड में चेंज हो जाए, और हमारा जो आंसर है वो भी किसमें आ जाएगा, फिर मीटर पर सेकंड में आएगा, ठीक है। और आप चाहो तो ये जो सारा आंसर आप किलोमीटर प्रति घंटा में भी निकाल सकते हो, तो किलोमीटर प्रति घंटा में निकाल देते हैं क्योंकि आदमी की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में दे रखी है, तो फिर इसको चेंज कर लो किलोमीटर प्रति घंटा में अठारह बटा पाँच से गुणा करके, ठीक है, पाँच से पाँच कट गया, ये दो बार में कट गया, ये पचास मिल गया। पाँच जब उस तरफ़ जाएगा तो पचास में से पाँच घटाने पर कितना मिल गया, पैंतालीस। तो forty five kilometre per hour क्या होगा, करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। देखो पांचवा सवाल, दो रेलगाड़ियों दो रेलगाड़ियाँ 650 किलोमीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदुओं से एक दूसरे की ओर चलना आरंभ करती है। यदि वे दोनों एक ही समय पर एक दूसरे की ओर चले तो 10 घंटे बाद मिलती है, परंतु यदि वे एक दूसरे से इनमें से एक दूसरे से 4 घंटे 20 मिनट बाद चले तो बाद में चलने वाली रेलगाड़ी के चलने के 8 घंटे बाद ये दोनों रेलगाड़ियां मिलती है। तो प्रत्येक रेलगाड़ी की औसत चाल कितनी है ये आपको ज्ञात करना। देखो सो ऐसे सवाल जब आ जाते हैं तो ऐसे सवाल सिर्फ वही कर सकता है जिसके बेसिक स्ट्रांग है, जैसा मैं आपको शुरू से कह रहा हूँ पहले पार्ट से। जो केवल ट्रिक के पीछे भागेगा तो वो कहीं ना कहीं ऐसे सवाल में फंस जाएगा, क्योंकि ट्रिक्स जो है वो लिमिटेड जगह लगती है, लिमिटेड सवालों में लगती है, हर जगह ट्रिक नहीं लगती है। तो जिनके बेसिक अच्छे होंगे ना उन्होंने ये सवाल अब तक कर भी लिया होगा। ठीक है, तो चेक करना देखो अपने अपने आंसर्स को, I hope आपने ट्राई कर लिया है। तो यहाँ पर क्या है कि 650 किलोमीटर दूर दो स्टेशन है। पहले इस सवाल को थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि आसानी से सॉल्व कर सके यहाँ पे। ठीक है, 650 किलोमीटर की दूरी पर दो स्टेशन है। यहाँ पर क्या है कि 650 किलोमीटर का आप एक गैप बना लो, डायग्राम बना लो इस तरीके से। ये रहा, एक रेलगाड़ी यहाँ से रवाना होगी और एक रेलगाड़ी यहाँ से रवाना होगी। ये कह रहा है कि जब एक दूसरे की ओर चलना आरंभ करती है तो 10 घंटे बाद वे मिल लेंगी। मान लो कि ये जो है x की स्पीड से चल रही है, ये मान लो y की स्पीड से चल रही है। 650 किलोमीटर का ये जो गैप है वो 10 घंटे में खत्म हो जाएगा। गाड़ियां कितने समय में मिल रही है, 10 घंटे में मिल लेती है, मतलब ये गैप 10 घंटे में खत्म हो जाएगा। अपोजिट डायरेक्शन में आ रही है, मतलब रिलेटिव स्पीड दोनों को जोड़ लूं, x plus y, total distance कितनी है 650 और टाइम कितना लगा 10 का, तो 650 बटा 10 डायरेक्ट लिख लूं मैं पैंसठ। ठीक है, डायरेक्ट मैंने कितना लिख दिया, पैंसठ लिख दिया। ठीक है, ये मैंने दोनों रेलगाड़ियों की चाल का योग लिख लिया। अब आगे क्या कह रहा है देखो, सेकंड कंडीशन ये कह रहा है परंतु यदि इनमें से एक दूसरे से 4 घंटे 20 मिनट बाद चले तो बाद में चलने वाली रेलगाड़ी के चलने के 8 घंटे बाद में मिलती है। तो प्रत्येक रेलगाड़ी की औसत चाल कितनी। अब ये कह रहा है कि इनमें से एक रेलगाड़ी थोड़ी बाद में रवाना करते हैं, मतलब साथ में नहीं रवाना करके थोड़ी सी बाद में रवाना करते हैं।
तो क्या होता है कि बाद वाली रेलगाड़ी के रवाना होने के आठ घंटे के बाद में वो मिलते हैं। तो चाल कितनी कितनी है? देखो, मान लिया मैंने कि ये वाली रेलगाड़ी पहले रवाना हुई है और ये वाली रेलगाड़ी बाद में रवाना हुई है। तो ये पहले रवाना हुई है, पहले रवाना हुई है तो कुछ ना कुछ दूरी ये कम कर देगी, यहाँ से चल के थोड़ी सी कम हो गई, यहाँ तक आ जाएगी। ठीक है? तो कितनी चली ये? चार घंटे बीस मिनट तक चली। इसकी चाल को मैंने माना क्या है? इसकी चाल को मैंने एक्स माना है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा माना है। तो चाल का जब आप टाइम से गुणा करते हो तभी तो आपको डिस्टेंस मिलता है। तो चाल एक्स इंटू टाइम कितना है? चार घंटे बीस मिनट, यानी चार से एक बटा तीन लिख लो। बीस मिनट को घंटे में चेंज करने के लिए बीस बटा साठ लिखा, यानी कितना हो गया? एक बटा तीन हो गया। चार इंटू तीन बारह और एक कितना हो गया? तेरह बटा तीन। ठीक है, कितना हो गया? तेरह बटा तीन। तो ये डिस्टेंस ट्रेवल कर ली कितनी? थर्टीन एक्स बाई थ्री, ये डिस्टेंस ट्रेवल कर ली कितने, किसने? पहले चलने वाली ट्रेन ने। ठीक है, चार घंटे बीस मिनट में ये इतनी डिस्टेंस ट्रेवल हो चुकी है। अब कितनी डिस्टेंस बाकी है? तो छह सौ पचास minus thirteen x by three distance बाकी है। ये जो डिस्टेंस है वो आठ घंटे में कवर हुई है। ये डिस्टेंस आठ घंटे में कवर हुई है। बाद में जो अब ये जो सेकंड ट्रेन है ना वो भी चलना शुरू कर देगी और अब ये जो गैप है वो आठ घंटे में खत्म हो जाएगा। तो इस बार जो फिर से हम स्पीड निकालेंगे, रिलेटिव स्पीड जो हम लिखेंगे यहाँ पर x plus Y, ये तो पैंसठ था, x plus Y जब हम लिखेंगे कुल मिलाकर अब दूरी कौन सी यूज लेंगे? ये वाले। तो 650 माइनस का थर्टीन एक्स बाई थ्री, ये total distance upon total time. तो आठ घंटे बाद मिलती है तो आठ का लगा लो भाग। आई बात समझ में? अब क्या करना है, दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करना है और एक्स और वाई का मान निकालना। अब इस डायग्राम को हटा लो, देखो डायग्राम बनाते ही इक्वेशन आसानी से बन गई और इक्वेशन भी कोई ज्यादा बड़ी नहीं है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बिल्कुल छोटी सी इक्वेशन आसानी से सॉल्व कर सकते हो। अगर आप ऊपर वाले को देखते हो तो एक्स प्लस वाई का मान पैंसठ है, अगर आप इसको देखते हो तो एक्स प्लस वाई का मान ये है, इसमें ये आठ बट्टा में है, जब इस तरफ आएगा तो गुणा में हो जाएगा, बाकी ये जो पीछे बच गया इसको यूं का यूं रहने दो। इसको सॉल्व करके एक्स का मान निकाल लेते हैं। ठीक है, तो आठ इंटू पाँच चालीस, यहाँ पर आ गया चार, अड़तालीस और चार कितने हो गए बावन। बाकी ये छह सौ पचास माइनस का तेरह एक्स बट्टा तीन, तेरह एक्स बट्टा तीन इस तरफ आएगा तो प्लस का हो जाएगा। पाँच सौ बीस को उस तरफ भेज दिया मैंने तो कितना आएगा एक सौ तीस। ये काट लिया, देखो दस बार में कट गया, एक्स का मान कितना आ गया तीस आ गया। अगर एक्स का मान तीस है तो वाई का मान कितना आएगा फिर पैंतीस आएगा, क्योंकि दोनों का सम कितना है पैंसठ है। तो आपको यही बोला है कि प्रत्येक रेलगाड़ी की चाल कितनी है, तो प्रत्येक रेलगाड़ी की चाल कितनी हो गई फिर तीस और पैंतीस हो गई। आई बात समझ में? ठीक है, तो I hope अच्छी तरीके से ये सवाल आपको समझ में आ गया है, बिल्कुल बेसिक से किया है। ठीक है, बिल्कुल कोई भी यहाँ पर रटने वाली ट्रिक यूज नहीं करी है, आराम से आप सवाल को कर सकते हो। विदाउट ऑप्शन हमने किया है, जबकि ऑप्शन होते तो ये सवाल बिल्कुल आसानी से हो जाता, बिल्कुल आसानी से, इतना कुछ नहीं करना पड़ता, एक्स वाई भी नहीं लेना पड़ता। ठीक है, तो I hope अच्छी तरीके से सारे सवाल आपको समझ में आए। पांच सवाल हमने कर लिए पार्ट बी के।
अब आगे वाले सवालों को करेंगे हम अपकमिंग पार्ट्स के अंदर। आपको फिर से बता दूं, इंग्लिश वाली rsagrwal को भी पूरी पूरी जरूर करें। Thank you.
Please like, share, subscribe, digital तैयारी।